कैसे हैं मेरे सभी दोस्त? होप आप लोग सब ठीक होंगे। और देखिए अपनी रोज़ की दिनचर्या में तो बिज़ी ही होंगे। तो आज हम एक बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं, जिसमें कि हमें मिलेंगी बहुत सारी दालें, यानी प्रोटीन बहुत सारा। तो उनको सबसे पहले मुझे भिगो देना है। एक्चुअल में क्या है कि इसमें चने भी मिक्स है और साथ में इसमें लोबिया और सोयाबीन भी मिक्स है। तो मैं सारी चीज़ों को ना अच्छे से भिगो दे रही हूँ। रात में धो के मैंने इसको भिगो दिया, पूरी रात ये भीगी रही और इसके बाद ये बहुत अच्छे से फूल गई है। अब इसमें मैं बता दूँ आपको सारी ही दालें, कोई भी दाल ऐसी छूटी नहीं। इसमें तुअर की दाल है, इसमें चने की दाल है, इसमें मलका है, इसमें मसूर है, इसमें उड़द दाल है, साथ में इसमें काले वाले थोड़े से चने हैं और सोयाबीन भी इसमें ऐड है। और इनको इसीलिए मुझे पूरी रात के लिए भिगोना पड़ा। पानी निकाल दिया है मैंने इसका। और अब हम एक कप से लेंगे सूजी। तो यहाँ एक कप या एक कप कटोरी ले सकते हैं और एक कटोरी ही ये सारी दालें थी, यानी मिक्स जो दाल थी ये सारी एक कटोरी थी। इसी कप से हम वन फोर्थ कप पोहा ले लेंगे और ये सारी चीज़ें हमें इसमें ज़रूर ज़रूर डालनी है, तभी ये रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ डालें आप और एक बार आप बना के खाएँगे तो आप सच में ही बार बार बनाएँगे और ये एक हेल्दी और एक टेस्टी रेसिपी है। यहाँ दही है, ये घर का जमाया हुआ दही है तो मैं इसे चला लेती हूँ। अगर आपके पास छाछ है तो बहुत ही बेटर है, छाछ ही इसमें डाली जाएगी। तो यहाँ मेरे पास दही था, वो भी घर का, तो बस मैंने इसको दोबारा से दही में भिगो दिया। तो यहाँ एक से डेढ़ कप मैंने इसमें दही ऐड किया है और अगर आप छाछ ऐड कर रहे हैं तो छाछ भी इसी तरीके से आपको ऐड करनी है। खट्टी होनी चाहिए, ये बहुत खट्टा नहीं है, एकदम ताज़ी सा दही है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, हल्का फुल्का है। तो बस मैं इसको भिगो देती हूँ और अच्छे से रख देंगे। और अगर आपके पास थोड़ा खट्टा है ना तो वो बहुत बेटर है, चलेगा। अब यहाँ मैंने इसको भिगो के रख दिया था लगभग एक घंटे के लिए। वैसे आप 20 मिनट भिगो के रख दीजिए, इनफ है। सूजी इतनी देर में फूल जाती है। अब क्या करेंगे, हम इसे पीस लेंगे। तो पीसने के लिए हमें इसे बहुत ही स्मूथ सा पीसना है। तो मैंने थोड़ा सा छाछ ऐड कर लिया, नमक ऐड कर दिया, दो हरी मिर्च ऐड कर दी, साथ में पिंच भर हल्दी ऐड करेंगे जिससे कि इसका कलर अच्छा आएगा। तो यहाँ मैं कोई फूड कलर वगैरह का बिल्कुल यूज़ नहीं कर रही हूँ। क्यों नहीं कर रही हूँ? क्योंकि हम अपने घर में खा रहे हैं तो हल्दी से लेंगे टेस्ट, मतलब कलर और मतलब हेल्दी बना रहे हैं ना। तो देखिए कितना स्मूथ सा ये मिक्सचर हो चुका है, मतलब अच्छे से पिस गया और थोड़ा सा पतला हो गया। जो मैंने बाद में छाछ ऐड करी वो अगर मैं नहीं करती तो भी चलता, लेकिन अब इसका बैलेंस बनाने के लिए जो मैं अब बैच पीसूँगी ना, इसमें मैं कोई भी ऐड नहीं करूँगी, छाछ वगैरह ना पानी कुछ भी नहीं ऐड करूँगी। एक्चुअल में क्या है ना, दालें हमारी बहुत अच्छे से फूल गई हैं, सूजी हमारी बहुत अच्छे से फूल गई है, तो ज़रूरत नहीं है। फिर से मैंने मिर्चें ऐड कर दी, थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कर दिया, नमक ऐड कर दिया और आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च वगैरह और ऐड कर सकते हैं।
और इसमें आप अदरक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ इतनी ही चीज़ें ऐड करी हैं ऊपर से, क्योंकि इस पर एक तड़का मारेंगे और इसके संग बनाएंगे एक स्पेशल चटनी। यहाँ दो चम्मच मैंने तिल का तेल ऐड कर दिया है, इससे ये बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, एकदम स्मूथ सा। और यहाँ एक मोल्ड में मैंने पार्चमेंट पेपर डाल लिया है, जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से निकल आएगा। फिर भी हम इसमें थोड़ी सी ऑयलिंग कर देंगे। थोड़ा सा मैंने ऑयल डाल के अच्छे से ब्रश से चारों तरफ फैला दिया है। इससे क्या होगा, जो हम बैटर डालेंगे वो चिपकेगा नहीं। स्टीमर मैंने पहले से ही तैयार किया है, तो इसके अंदर डालने वाला स्टैंड नहीं मिल रहा था, तो मैंने एक छोटी सी बोल इसमें डाल दी है, स्टील की है। अब इसी के ऊपर हम अपना ये जो मोल्ड है रखेंगे। तो उससे पहले हमें क्या करना है, इसे हाफ हाफ कर लेना है। हाफ जितना हमें एक बार में बनाना है उतने में ही हम इनो पाउडर डालेंगे। यहाँ आप बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इनो पाउडर डाला है तो पूरा सैसे नहीं डाला था, थोड़ा सा छोड़ दिया था। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे जेंटली, बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करना है। और उसके बाद जो हमने मोल्ड तैयार करा था उसमें डाल देंगे। तो मोल्ड को ना ऊपर तक नहीं भरना है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे से फूलता है, इसलिए लगभग आप इसे आधा ही रखिएगा। और आप देखेंगे कि ये पूरा फूल गया है। अच्छे से इसके ऊपर से थोड़ा सा मिर्च डाल देंगे, मिर्च का पाउडर, तो ये देखने में बहुत सुंदर लगता है। अब बस इसे केयरफुली हम जो स्टीमर तैयार करा था उसमें रख देंगे और इसके ऊपर से हमें एक प्लेट ढक देनी है और उसके ऊपर हम कुछ वेट रख देंगे, जिससे कि स्टीम इसके अंदर अच्छे से बन जाए। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ पंद्रह मिनट लगते हैं, पंद्रह मिनट में ये तैयार हो जाता है। क्योंकि इसके नीचे मैंने बोल डाली थी तो थोड़ा सा बैलेंस बिगड़ गया है और ये थोड़ा सा जो मेरा मोल्ड है वो टेढ़ा हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं है, बहुत ही अच्छे से बना है एकदम। देखिए कितना अच्छा फूल गया है। तो इसलिए मैं कह रही थी हाफ ही रखें, लेकिन ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट फूला है। और ये जो बचा हुआ बैटर था इसमें भी मैं इनो डाल लूँगी और इसे हम बनाएंगे ओवन में। तो हम दोनों ही तरीके से बना के दिखा रहे हैं इसको। तो यहाँ पे इसको बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में हमें सेम प्रोसेस करना है, एक ही डायरेक्शन में हम इसे मिलाएंगे। और इनो पाउडर डालने के बाद हमें इसे बहुत देर तक नहीं रोकना है, पहले से ही सारी तैयारी करके रखेंगे। तो यहाँ मैंने एक कांच के बोल में फिर से पार्चमेंट पेपर डाल लिया है, ऑयल लगा दिया है और ये जो है ये पाँच से छः मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। तो बस इसको भी हम हाफ ही भरेंगे और अब इसे लेके चलते हैं हम माइक्रोवेव ओवन की तरफ। और उसमें जो है ये बहुत फटाफट बनता है। अगर आप भी फटाफट बनाने के शौकीन हैं तो आप इसे बहुत जल्दी से जल्दी बना सकते हैं, इसमें तो बहुत ही कम टाइम लगता है। इसे रखेंगे, पहले मैंने इसमें तीन मिनट लगाए थे क्योंकि जब हम सिंपल ढोकला बनाते हैं तो वो तीन मिनट में हो जाता है, लेकिन ये दाल का ढोकला है ना तो थोड़ा सा इसे पकने में टाइम लगा, इसे लगभग छः मिनट लगे थे। मैंने दोबारा से फिर तीन मिनट का समय लगाया और यहाँ एक जो हमने बनाया था गैस पे, वो हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है, तो इसे निकाल लेंगे। और देखिए कितने परफेक्टली निकला है, नट बिल्कुल टूटा है और एकदम परफेक्टली पका है। तो इसे अब कट कर लेंगे। और आपको बता दूँ, मैं चटनी बीच में नहीं बना पाई थी, कोई आ गया था, तो बिना चटनी के ये इतना टेस्टी लगा था कि ये मतलब आधा साफ़ हो गया ऐसे ही। आ, मैंने इस पर तड़का मारा था, उसके बाद जब मैं हमने टेस्ट करा तो ये बहुत ही टेस्टी था। तो ये एकदम इतना परफेक्ट बनता है, अगर आप इसे रात में बनाएंगे या नाश्ते में बनाएंगे ना तो बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। आप रात में बनाएंगे तो आपको रोटी बनाना ही नहीं पड़ेगा, इतना मतलब अच्छा होता है, हैवी होता है, आप इसे खाएंगे तो पेट भर जाता है इससे। ये देखिए कितना स्पॉन्जी बना है ये। और इसके संग हम एक स्पेशल चटनी भी बना के दिखाते हैं। तो इसके ऊपर सबसे पहले हम एक मारेंगे तड़का। तो यहाँ तड़का पैन में मैंने ऑयल डाल लिया है, तो यहाँ मैंने तिल का तेल का ही यूज़ किया है। यहाँ दो चम्मच तिल का तेल डालेंगे, गर्म हो जाएगा तो उसमें राई डालेंगे यानी मस्टर्ड सीड एक चम्मच। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप सफ़ेद तिल बिल्कुल स्किप ना करें, ज़रूर डालें। और बस हल्का सा जैसी तड़केगा तो ये फ्रेश वाली लाल मिर्च है और ये मैं अपने गार्डन से ही तोड़ के लाई थी, तो उस पर पेड़ पे लगे लगे लाल हो गई थी। आप इसकी जगह हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वैसे ये फ्रेश है एकदम, सूखी वाली लाल मिर्च नहीं है। तड़का डाल देंगे और जो दूसरा वाला हम ढोकला तैयार करेंगे ना उसको हम फ्राई करके बनाएंगे, बहुत टेस्टी लगता है। दोनों ही तरीके से आप बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये तड़का लगते ही साफ़ हो गया था, बहुत टेस्टी था। यहाँ मैं टेस्ट करके देख रही हूँ, मुझे तो बहुत पसंद आया, एकदम हल्का हल्का लाइट सा नाश्ता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम इसके लिए एक चटनी बनाएंगे। तो यहाँ मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, तो अनफॉर्चुनेटली वो बहुत कम पड़ा हुआ था, मेरे पास ख़त्म हो गया था। तो यहाँ मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया, साथ में भुने हुए चने लिए हैं, लाल मिर्च लिए जो कि मैं अपने गार्डन से लेके आई थी। फिर मैंने डाले इसमें करी पत्ता, तो मैंने खूब सारे करी पत्ता डाल दिए, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। नमक डाल दिया है और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी थोड़ी सी मूंगफली। तो ये चटनी ना बहुत अच्छी बनी थी, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसमें पानी ऐड कर दिया क्योंकि सारी चीज़ों में हमें पानी ज़रूर चाहिए होगा। जब मूंगफली, चने, ये सारी चीज़ें पानी बहुत सारा लेते हैं। पीस लिया अच्छे से। अब इसमें मारेंगे फिर से एक तड़का। तो यहाँ उसी पैन में मैंने ऑयल लिया है, मस्टर्ड सीड डाले और कट करके मैंने करी पत्ता डाले। बस इतना ही हमने इसमें तड़का मारा और ये बहुत ही अच्छी चटनी बनके तैयार हो गई। बहुत जल्दी बन जाती है। और ये देखिए हमारा ये ढोकला बिल्कुल तैयार है और ये भी एकदम परफेक्टली बना है, अच्छे से फूला है और एकदम नहीं चिपका। ये देखिए आप कितने आराम से निकला। तो आप भी इसी तरीके से ट्राई करें, एकदम परफेक्ट बनेगा। और अब हम इसको करेंगे फ्राई। तो यहाँ मैंने पैन लिया है, उसमें हमने ऑयल डाला है।
मस्टर्ड सीड डालेंगे और इसमें आप सफ़ेद तिल डालना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पे मैं सफ़ेद तिल डालना भूल गई थी तो फिर मैंने इसे निकाला। देखिए कलर कितना अच्छा आया है। और फिर से मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के ना इसमें थोड़ा मस्टर्ड सीड और फिर मैंने इसमें तिल डाले और फिर से इसी साइड पे मैंने इसको सेका, क्योंकि तिल से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब दोनों साइड अलट पलट के हम सेक लेंगे और कलर देखिएगा बड़ा अच्छा आया है। तो इस दोनों ही तरीके से आप ट्राई करके देखिएगा, दोनों ही तरीके बहुत अच्छे। और यहाँ पे फिर से हमने तड़का मारा, इस पर मिर्चें डाली और ये बन गया हमारा फिर से एक बहुत ही टेस्टी सा ढोकला। ट्राई ज़रूर करिएगा और पसंद आए तभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बहुत ही हेल्दी टेस्टी रेसिपी है, तो स्वाद के साथ साथ हेल्थ का भी हमें ध्यान रखना होता है फैमिली का। तो पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Okay friends, take care and bye bye.